आज हम करेंगे कक्षा सातवीं की worksheet worksheet संख्या है ये उन्नीस। एक दिसंबर को आपके पास आ गई थी। घातांक और घात इसका मेन टॉपिक है। और यहाँ पे नीचे की तरफ देखिए, नीचे की तरफ देखिए रेड कलर में यहाँ पे जूम कर लेता हूँ। ये इसका मेन फॉर्मूला है कि जब ए की पावर m गुणा करेंगे ए की पावर n से, तो जो बेस है वो यूँ का यूँ रहेगा और जो पावर्स है m और n घात है वो जुड़ जाएंगे, m plus N हो जाएगा। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। M और n जहाँ पे पूर्ण संख्या है, पूर्ण संख्या है वो पूर्ण संख्या जो जीरो से आपकी लेकर अनंत तक जाती है। अब इसमें लेफ्ट साइड देखिए, लेफ्ट साइड भी एक रूल दिया हुआ है, ये रूल आपके काम आएंगे, ध्यान रखना कि ए की पावर m है भाग में ए की पावर n है, तो बेस है जो आपका ए वो सेम रहेगा और जो m power है उसमें से n घट जाएगी, यानी m माइनस एन हो जाएगा ए की पावर। ठीक है, जहाँ m और n पूर्ण संख्या है और m greater than n होता है, यानी जो पहली वाली संख्या लिखी हुई ए की पावर m उसमें m क्या होगा, ग्रेटर देन होगा n से, यानी m का मान ज़्यादा होगा n से। तो देखिए नीचे की तरफ चलते हैं, इसमें नीचे की तरफ एक रूल दिया हुआ है, यहाँ पे इसको भी पढ़ लेते हैं। क्या दिया हुआ है कि ए की पावर m है, पूरी ब्रैकेट है, मैं थोड़ा सा और अच्छे से समझा देता हूँ इसको। क्या दे रखा है इसने, ए की पावर m है, ठीक है, फिर ब्रैकेट स्टार्ट है और उसके बाहर पावर n है, तो क्या लिखा जाएगा, ए की पावर एम एन हो जाएगा, यानी एम एन का मतलब है m गुणा एन। ठीक है, यानी यही देखिए मैं यहाँ पे जैसे दिया हुआ है, दो की पावर दे दिया तीन और बाहर दे दिया चार, तो दो की पावर हो जाएगा तीन गुणा चार हो जाएगा, यानी दो की पावर कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। कुछ एग्जाम्पल करेंगे तो अच्छे समझ में आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं, यहाँ पे सोचिए इनमें से बड़ा कौन सा होगा, तो लो इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। यहीं पे पाँच की पावर दो है, पाँच की पावर दो का मतलब कितना हो गया, पाँच गुणा पाँच, ठीक है, बाहर कितना है फिर गुणा में तीन है, ठीक है, और हमें किसमें देना, पाँच की पावर दो, ठीक है, दो और बाहर तीन है, तो क्या लिख देंगे, एम एन हो जाएगा, एम एन हो जाएगा, यानी एम गुणा एन, दो गुणा तीन हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, पाँच की पावर दो तीन छः हो जाएगा। और इधर क्या हो गया आपका, पाँच पाँच पच्चीस दिया पचहत्तर, पाँच की पावर छः तो बहुत ज़्यादा होता है, तो बड़ा कौन सा हो गया आपका, पाँच की पावर छः, पाँच की पावर छः बड़ा हो जाएगा पचहत्तर से, तो ये वाला आपका बड़ा हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसमें और आगे नीचे की तरफ बढ़ते हैं। समान घातांक तथा अलग अलग आधार वाली घातों को गुणा करना। समान घातांक, घातांक समान है, यहाँ पे देखिए ये रूल है इसमें, जैसे यहाँ पे ए की पावर एम है, बी की पावर भी एम है, आधार तो अलग अलग हो गया लेकिन घात ऊपर की सेम होगी। तो ऐसे केसेस में क्या होता है, ए की पावर ए बी दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे अंदर और पावर दोनों की कॉमन आ जाएगी, बाहर आ जाएगी, जो चीज़ कॉमन हो बाहर आ जाएगी, ठीक है। उसमें नेक्स्ट, अब इसी में यहाँ पे राइट साइड भी रूल है, सेम रूल है कि यहाँ पे क्या है, सेम नियम भाग के लिए भी है कि ए की पावर एम है, भाग का निशान है, फिर बी की पावर एम है, यानी यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए ये ऐसे है, ये ए की पावर एम डिवाइड बाई है बी की पावर एम, घात तो सेम है और आधार है ये ए और बी, तो जब घात सेम है तो घात ए बाई बी लिख देंगे, घात दोनों की कॉमन लिख देंगे बाहर, ऐसे होता है, ठीक है। ये सारे रूल आपको ध्यान रखने हैं, जब क्वेश्चन करेंगे आपको और अच्छे समझ में आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे एक और रूल दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे किसी भी संख्या शून्य के अतिरिक्त पर घातांक जीरो का मान एक होता है। यहाँ पे दिया गया ना, जैसे टू की पावर जीरो, किसी की पावर भी जीरो, चाहे मैं बोल दूँ एक हज़ार एक है, इसकी पावर जीरो है तो उसका मान भी एक होगा, ठीक है। किसी भी पूर्ण संख्या की पावर जीरो हो तो उसका मान एक होता है। यहाँ तीन की पावर जीरो है, चार की पावर जीरो है, तो सभी का मान कितना आ गया, इसका भी एक, इसका भी एक, इसका भी एक, तो एक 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 कितना आंसर आ गया, तीन आंसर हो गया। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है जो रेड कलर में दी गई है। तो इसमें थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब शायद आपके क्वेश्चन आ गए हैं, आओ हल करें, ये वाले क्वेश्चन करेंगे हम। पहला क्वेश्चन है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांच के पांच क्वेश्चन करेंगे आपके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये लेफ्ट साइड आपका पहला क्वेश्चन, अब मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ, आपको दिखाई देगा अच्छे से। एग्जाम्पल भी दिया हुआ है इसने, एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन करना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे देखिए, जैसे पहला क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन एग्जाम्पल भी दिया है, दो की पावर पाँच और दो की पावर तीन है, तो क्या हो जाएगा, दो की पावर पाँच प्लस तीन या दो की पावर आठ हो जाएगा, पावर जुड़ जाएगी। तो यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन ये करना हमें, क्या दिया हुआ है, पी की पावर तीन गुणा पी की पावर दो। अब आधार कितना इसमें पी है, ये घात है तीन और दो, तो आधार जब गुणा करते टाइम आधार सेम हो तो यूं का यूं आ जाएगा और पावर जो है जुड़ जाएगी, क्या हो जाएगी तीन प्लस दो, तो कितना हो गया आपका पी की पावर पाँच, आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट कर लेते हैं, ये वाला है माइनस चार है, ठीक है, इसकी पावर कितनी है सौ देर की है, गुणा में माइनस चार है और इसकी पावर कितनी देर की बीस।
आधार सेम है, जब भी आधार सेम हो उसका यूँ का यूँ लिख दो बस। अब घात कितनी है इसकी, सौ है, इसकी बीस है, और ध्यान रखना हम गुणा कर रहे हैं तो घातें जुड़ जाएंगी, तो सौ और बीस जुड़ जाएंगे, तो कितना आंसर आ जाएगा आपका, माइनस चार, इसकी पावर सौ और बीस, एक सौ बीस आपका उत्तर हो गया, ठीक है, ये उत्तर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं रब करके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, और चलो डायरेक्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए बीस की पावर कितना है, पंद्रह, भाग में दे रखा है बीस की पावर तेरह। अभी अभी हमने एक रूल किया था कि जब भाग कर रहे हो, बीच में भाग का निशान हो, आधार तो सेम है तो उसका यूं को ही लिख दो। गुणा कर रहे थे पावर जुड़ रही थी, अब की बार क्या करना है, जब भाग कर रहे हैं तो पावर क्या हो जाएंगी, घट जाएंगी। पंद्रह में से क्या घट जाएगा, तेरह, तो क्या आंसर आ जाएगा आपका, बीस की पावर पंद्रह में से दो गया, पंद्रह में से तेरह गया दो, तो बीस की पावर दो आंसर आ जाएगा। यानी आगे भी सॉल्व कर सकते हो, बीस गुणा बीस, तो कितना आंसर आ गया, बीस गुणा बीस, चार सौ आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं इसमें। <clears throat> नेक्स्ट देखिए आपके पास ये है कि सात की पावर कितना देर का है, तेरह, भाग का निशान है सात की पावर दस। आधार सेम में ये रूल लगते हैं, ठीक है, गुणा करते टाइम पावर जुड़ जाएंगे, घटा भाग करते टाइम घट जाएंगे। तो आधार कितना है, सात है, यूँ कहीं लिख दो, पावर ऊपर कितनी है, तेरह, और इसकी पावर कितनी, दस, घटा रहे हैं तो पावर घट जाएगी, तेरह में से दस गया तीन, तो सात की पावर तीन आंसर आ जाएगी, यानी सात गुणा सात गुणा सात, तो तीन सौ तैंतालीस आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कर लेते हैं, एक और बचता है इसमें। तो नेक्स्ट देखिए इसमें यहाँ पर मैं जूम कर रहा हूँ आपके लिए, आपके पांचों रूल कंप्लीट हो जाते हैं इसमें। तो पहला देख लीजिए, इसमें पहले वाला ये है, ये करने हैं आपको, और ये करने हैं ये वाला देखते हुए करने हैं, ठीक है। पाँच की पावर दो और बाहर पावर कितनी है, चार है, तो गुणा हो जाएगी पावर। तो ये वाला क्वेश्चन है, छः है, दो है, सॉरी छः की पावर दो है, फिर ब्रैकेट स्टार्ट है और बाहर कितना दस, इसका मतलब है पूरे की पावर दस। तो जब खुलते हैं ना तो एम एन हो जाता है, बता था ना, तो एम एन मतलब दो पावर है, इधर दस है, तो क्या हो जाएगा आपका दो गुना दस हो जाएगा, यानी छः की पावर कितना आंसर आ गया बीस। अगला देख लीजिए इसी में सात की पावर है पचास और उसकी बाहर पावर है दो, तो क्या हो जाएगा सात की पावर पचास गुणा में दो हो जाएगा, यानी कितना आंसर आ गया आपका सात की पावर पचास दूनी सौ आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लीजिए इसमें, तो नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है ये वाला, ए की पावर देर की दो गुणा में टी की पावर कितनी देर की दो, पावर सेम है तो पावर कॉमन हो जाएगी, सीधी सी बात है। तो अंदर क्या हो जाएगा, ए गुणा में टी हो जाएगा और बाहर जो पावर थी वो कॉमन आ जाएगी, यानी ए गुणा में टी क्या हो जाएगा, ए टी, और बाहर उसकी पावर दो। तो नेक्स्ट देखिए इसमें माइनस दो है उसकी पावर चार है गुणा में माइनस तीन उसकी पावर चार, पावर सेम है तो पावर बाहर ले लो और अंदर की जो ए और बी है वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे, माइनस दो गुणा माइनस तीन, पावर बाहर आ गई चार, अंदर माइनस दो माइनस तीन की मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और दो तीन कितना हो जाएगा छः, तो छः की पावर चार आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट कर लेते हैं। तो नेक्स्ट देखिए इसमें ये वाला है, ऊपर ये वाला इसने एग्जाम्पल दे रखा है कैसे करना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन था इसमें, मैं थोड़ा सा बैक चलता हूँ, ये वाला है, दो की पावर कितना है पाँच, फिर भाग का निशान है और बी की पावर पाँच है, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ, थोड़ा अच्छा समझ में आ जाएगा। दो की पावर पाँच, फिर भाग का निशान है, बी की पावर पाँच। अब आपको पता चल रहा होगा कि जो पावर है कॉमन है तो बाहर ले लेते हैं, दो बाई बी हो जाएगा और पावर बाहर हो जाएगी, ठीक है। ये आंसर हो गया आपका। ऐसे ही अगला है पाँच की पावर छः भाग में माइनस दो की पावर छः, इसको लिख दो पाँच की पावर छः भाग में माइनस दो की पावर छः है, तो पावर तो बाहर आ जाएगी, ठीक है, कॉमन बाहर आ गई पावर छः, पावर बाहर आ जाएगी आपकी, ठीक है। और अंदर क्या बच जाएगा, पाँच ऊपर बच जाएगा और माइनस दो नीचे, ये आपका आंसर हो जाएगा बस, ठीक है। सारे क्वेश्चन हो गए हैं, थैंक्स।